तो हम आपको लगातार ये बात बता रहे हैं कि जाति आधारित जनगणना कराकर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव पूरी तरीके से फंस गए। जहां एक तरफ नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को लगा था कि अगर जाति जनगणना हम कराएंगे तो तमाम समाज के लोग हमारे साथ खड़े रहेंगे, लेकिन उनको ये एहसास नहीं था कि अगर हम जाति आधारित जनगणना कराएंगे तो उस समाज से एक नया नेता पैदा होगा और वो जब नेता पैदा होगा तो वो सवाल करेगा कि इतना दिन तक आप लोगों ने राज किया, हमारे समाज को क्या मिला। और अब ठीक उसी तरीके से एक नेता खड़ा हुआ है, एक युवा नेता खड़ा होकर पूछ रहा है नीतीश तेजस्वी से कि आपने हमारे समाज के लिए क्या किया, हम धानुक समाज से आते हैं और धानुक समाज के लिए आपने क्या किया, जाति आधारित जनगणना में हमारा संख्या भी आपने कम बताया है। और उस युवा नेता का नाम है पीयूष प्रियदर्शी। जी हाँ, पीयूष प्रियदर्शी युवा नेता जो कि अब नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को चैलेंज कर रहा है कि जाति आधारित जनगणना का रिपोर्ट बिल्कुल गलत है। और अब पीयूष प्रियदर्शी के बारे में हम सब कुछ बताएंगे। हमने ये सोचा कि आखिर ये युवा नेता है कौन जो कि खड़े होकर मुंगेर में कह रहा है कि जाति आधारित जनगणना बिल्कुल गलत है। जब हमने इनके बारे में सर्च करना शुरू किया तो बहुत कुछ पता चला। अब विस्तार से आपको समझाएंगे कि पीयूष प्रियदर्शी आखिर हैं कौन, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब तस्वीर आप देखिए, तस्वीर एक युवा नेता की जिसके पीछे हजारों हजार की संख्या में कार्यकर्ता चल रहे हैं। जब तस्वीर हमारे सामने आई, हमने सोचा कि ये किस पार्टी से नेता है जिसके पीछे हजारों हजार के कार्यकर्ता चल रहे हैं। तब पता चला कि ये युवा नेता अकेले चल रहा है। ये युवा नेता बिहार को, मुंगेर को बदलने की बात कर रहा है, मुंगेर लोकसभा से अपनी तैयारी कर रहा है और मुंगेर लोकसभा को बदलने की बात कर रहा है। नाम है पीयूष प्रियदर्शी। और जब सभा को संबोधित करता है तो हजारों हजार की संख्या में लोग उसकी बातों को सुनते हैं। वो जानना चाहते हैं कि आखिर इनके पास विजन क्या है, ये किस तरीके से मुंगेर को बदलेंगे और मुंगेर के बाद और किन-किन जगहों को बदलेंगे। अब आते हैं कि भाई पीयूष प्रियदर्शी धानुक समाज से आते हैं और धानुक समाज की संख्या जो है वो 2.1% है। अब धानुक समाज की संख्या जो लगभग 2% है, अब 2%, लेकिन धानुक समाज जो है वो अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आता है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग का जो संख्या है वो लगभग 36% है। तो अब पीयूष प्रियदर्शी ये कह रहे हैं कि अति पिछड़ा वर्ग को क्या मिला, धानुक समाज को तो कुछ मिला ही नहीं, लेकिन अति पिछड़ा वर्ग को क्या मिला? 36 परसेंट हम हैं, लेकिन राज कौन कर रहा है? राज वो लोग कर रहे हैं जिनकी संख्या 27 प्रतिशत है, यानी पिछड़ा वर्ग के लोग राज कर रहे हैं और अति पिछड़ा वाले सवाल कर रहे हैं कि हमें मिला क्या, हम सड़कों पर भटक रहे हैं, हम समाज को बदलने आए हैं, लेकिन मौका हमें नहीं मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात कि जब हमने देखा कि इतना बड़ा बड़ा बात करने वाला नेता भाई आखिर कौन है, जहां एक तरफ सब पर ठप्पा लगता है कि आठवीं फेल, नौवीं फेल, पढ़ा ही लिखा नहीं, तो हमने सोचा कि पीयूष प्रियदर्शी भी उसी में से कोई आते होंगे, पढ़े लिखे तो है नहीं। लेकिन जब हमने इनके क्वालिफिकेशन के बारे में पता किया तो पता चला कि ये टिस मुंबई से पढ़कर आए हैं, टाटा इंस्टीट्यूट से ये पढ़कर आए हैं, मुंबई से वो भी। और सबसे बड़ी बात कि जहां एक तरफ लोग जो है वो पढ़ाई कर कर बड़े बड़े बिजनेसमैन बन जाते हैं या फिर अपना दूसरा काम चूज करते हैं, लेकिन पीयूष प्रियदर्शी को लगा कि नहीं भाई, हमको नेता बनना है, हमको मुंगेर को चेंज करना है। यानी कि 2024 लोकसभा चुनाव में मुंगेर में ये ताल ठोकेंगे और जब ताल ठोकेंगे तो नीतीश कुमार के लिए मुसीबत बनेंगे। और नीतीश कुमार के लिए क्यों मुसीबत बनेंगे, आपको पता ही है कि मुंगेर लोकसभा क्षेत्र से किस पार्टी का सांसद है और कौन है। मुंगेर लोकसभा सीट से जेडीयू का सांसद, वो भी जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष। अब तो जाति आधारित जनगणना भारी पड़ेगा, क्योंकि किस जाति से आते हैं वो तो आते हैं भूमिहार जाति से, और भूमिहारों की संख्या बहुत कम है। और पीयूष प्रियदर्शी अति पिछड़ा वर्ग से आते हैं और अति पिछड़ा वर्ग का संख्या जो है वो 36 प्रतिशत है। अब तो यहाँ नुकसान होने वाला है। और ये जो हम आपको दिखा रहे हैं, ये आपको मुंगेर के सूर्यगाढ़ा विधानसभा है, मुंगेर में एक विधानसभा है सूर्यगाढ़ा, वहां पर ये अपना कार्यक्रम करते हैं। हजारों की संख्या में लोग आ जाते हैं, वो सुनने आते हैं कि भाई एक धानुक समाज का लड़का जो है वो हमसे निकलकर हमारी बात करने आया है, तो सुनना तो पड़ेगा। तो वो सुनने आते हैं, वो पीयूष प्रियदर्शी की बातों से सहमत रहते हैं, वो भी सवाल उठाते हैं, वो भी कहते हैं कि हमारी संख्या इतनी नहीं है, हमारी संख्या इससे भी अधिक है, अति पिछड़ा का भी संख्या इससे भी अधिक है, वो 36 नहीं वो 40 है, लेकिन 36 बनाया गया है और इन लोगों का 27 नहीं है, इन लोगों को 27 बनाया गया है। और अब जाति आधारित जनगणना नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए मुसीबत बनते जा रहा है। पीयूष प्रियदर्शी जैसा युवा नेता अब अपने समाज से निकलकर सवाल पूछने की हिम्मत कर रहा है और वो बता रहा है कि हम आपके खिलाफ चुनाव भी लड़ेंगे। और अब देखिए 2024 में क्या होता है। पीयूष प्रियदर्शी जब उतरते हैं मैदान में तो जाति आधारित जनगणना नीतीश कुमार के लिए किस तरीके से मुसीबत बनती है, ये तो वक्त ही बताएगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.